बिमान इस्तले चार मिनेट समय नदिधा यात्रू बगिको नेपाल एरलाइंस को जहाज उन्ना पाए ना मंगलभार राथी दुबई उन्ना का लागी नेपाल एरलाइंस को आर ए दुशे एक्तिस नम्मर को उडान तयाई भयो उक्त उडान का लागी सबय यात्रू हरुको बोरिंग पनी गरियो नेपाल एरलाइंस को वाइट बडी जहाज साड़े आठ बजे एंगर बाठ निकाले रा पार्किंग वे मा लेईयो तेसल गते क्याटरिंग आइटम जहाज मा बोर्ड गरियो र यात्रूलाइ पनी जहाज चड़ाईयो 9 बजेर 35 मिनेट जादा यात्रू सबी चड़ी सकी पची 9 बजेर 37 मिनेट मा जहाज मा इंधन परने काम पनी सकी यो इंजिनेरिंग क्लीरेज स्पाय पची 9 बजेर 45 मिनेट मा जहाज का सबी धोका बन्द भाएर यात्रूहरू जहाज उन्ने परखाई में राए जहाज को जब धोका बन्द गरेरा व्याक गरी उडान शुरूगा ने तैयारी गर्यो तेई समय यांगन ड्रैगन एर को जहाज बनी धाबन मार्गा में थियो 10 बजन तीन मिनेट बाकी हुदा ड्रैगन उडियो तर नेपाल एरलाइन्स को जहाज बने उन्न पाये न राती दस बजे बिमान इस्तल बंद हुने व्यवस्ताराएको भंदै एटी सीले अनुमती नदिये पछी उडान रद्द भैको नेपाल एरलाइन्स का प्रभक्ता क्याप्टेन बिजय लामाले जानकारी दिये लामा का अनुसार जहाज मां 116 जना यात्रूर 14 चालग दल का सदस्षी थी क्याप्टेन ले जहाज मां प्यासेंजर बोड भई सके को र केबल 4 मिनेट मात्र थब गरी दिन आगर अगरे का थी तर पनी बिमान इस्तल ले दिये न लामाले भने एसो हुदा एकातीर दुबई जाने भने र जहाज चडि सके का यात्रोरू अरकातीर मानासिक तनाप मां परे अरकोतीर आमिलाई पनी छेती भयो जहाज हांगर बार्ट ताहने र ल्याऊन दिने पैसेंजर बोड पनी हुन दिने तर 4 मिनेट समय न दिये र विमान इस्तल ले राष्टिये द्वजा बाग माती अन्याई गरे को लामा को भनाई छा दस बजे विमान इस्तल बंद हो दैशा पनने था पहले इथियो ते उनसार की पहले बोड हुन की न दिये को दी सके पची दुई देखी 4 मिनेट को समय पनी तीन न शकने विदेशी एरलाईन्स लाई जसरी पनी समय मिलाउने अनी हामिलाई वास्ते नगर ने लामाले भने एसरी नेपाल एरलाईन्स माती चोधर पी हमला होने हो बने आमी को सरी अगी बनने हो